साथियों नमस्कार, मैं हूं राघव शर्मा रमन। साथियों आज मैं गादीपुरी गाजीपुर के करंडा क्षेत्र के अंतर्गत कटरिया गांव सभा में उपस्थित हुआ हूं। आज मैं अजब गजब कार्यक्रम के अंतर्गत एक ऐसे शख्सियत की जीवन गाथा को बताऊंगा जिसको सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। जैसा कि नाम है इस कार्यक्रम का अजब गजब, और अजब गजब में ऐसी घटनाओं का वर्णन मैंने समय समय पर प्रस्तुत किया है जिसको सुनेंगे और सुनने के बाद आप उसको देखेंगे और देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। साथियों, क्या आप जानना चाहेंगे वह कौन सा व्यक्ति था जो पंद्रह आदमियों का भोजन यानी दो बाल्टी सब्जी और एक बाल्टी खीर तथा एक ओड़चा पूड़ी खा जाता था? साथियों, आप क्या जानना चाहेंगे कि वह कौन सा व्यक्ति था जो एक कुंटल वजन लेकर के सर पर रख करके दो किलोमीटर तक पैदल चला जाता था? क्या आप जानना चाहेंगे वह कौन सा ऐसा व्यक्ति था जो कभी अपने जीवन में कभी घर का भोजन नहीं किया? साथियों, आप यह भी जानना चाहेंगे कि वह व्यक्ति कौन था जो बिना चप्पल जूता का आजीवन दस से पंद्रह किलोमीटर तक प्रतिदिन घूमता रहा? साथियों, क्या आप यह भी जानना चाहेंगे कि वह कौन सा व्यक्ति था जो अधनंगा यानी आधा धोती केवल पहन करके पूरा जीवन बिता देता था? इन सब सवालों का जवाब देने के लिए मैं उस शख्सियत का नाम बताऊंगा कि जो <clears throat> कटरिया गांव में रहते थे और उनकी लंबाई साढ़े छः फीट थी और करीब सवा कुंटल वजन था, जिनका नाम था राजू पाण्डे। राजू पाण्डे एक ऐसी शख्सियत थे जो कभी भी अपने जीवन में घर का भोजन नहीं किए। उनका जीवन तेरही, बरही, यज्ञ, मूर, विवाह तथा कथा में होने वाले जो भोजन भंडार होता था उस पे वे आश्रित रहते थे। <clears throat> वे जब भोजन करने बैठ जाते थे तो तीन या चार कतार जब बीत जाती थी तब तक वो खाते रहते थे और सौ से डेढ़ सौ पूड़ियाँ खाते थे, दो बाल्टी सब्जी खा जाते थे और एक बाल्टी खीर खा जाते थे। लेकिन लोग उनका सम्मान करते थे। एक तो ब्राह्मण थे, दूसर दूसरी बात ये कि वे कभी कभार किसी के दरवाजे पहुंचते थे। साथियों, मैं बताऊंगा कि भोजन के लिए वे दस से पंद्रह किलोमीटर तक पैदल खुद जाते थे। और जैसा कि जानते हैं, कटरिया गांव गंगा के तट पर स्थित है और वह सुबह जब निकल जाते थे तो इस पार गाजीपुर या उस पार चंदौली हो, उधर जो है गुरैनी से लेकर के और भी जो गांव है वहाँ तक वो जाते थे और शाम तक वापस आ जाते थे। साथियों, इस इस व्यक्ति का ऐसा जीवन था कि वह कभी घर का भोजन नहीं किए।
दूसरी विशेषता यह थी कि उनको अगर रात में कोई व्यक्ति देखता था तो लगता था कि जैसे कोई शैतान हो, शैतान की तरह से उनकी लंबी भीम का शरीर थी, मोटे थे, हिष्ट पुष्ट थे और उनकी वाणी में भी बड़ा दम था, बहुत दूर तक उनकी आवाज़ जाती थी। और <clears throat> राजू पांडे की तीसरी विशेषता यह थी कि वह दो एक कुंटल तक का वजन लेकर के अपने सर पर दो किलोमीटर तक खूब आराम से चले जाते थे। तीसरी विशेषता, चौथी विशेषता यह थी कि राजू पांडे कभी जूता चप्पल नहीं पहने। समय चाहे कोई भी हो, चाहे जाड़ा हो, चाहे गर्मी हो, चाहे बरसात क्यों ना हो, वह कभी जूता चप्पल अपने जीवन में धारण नहीं किए। राजू पांडे <clears throat> ऐसी शख्सियत थे जो आ, कभी भी पूरा पोशाक पहने ही नहीं, केवल एक धोती पहनते थे और धोती पहन करके आधा शरीर नीचे का ढक लेते थे, ऊपर का आधा नंगा होता था और उसी पर जीवन व्यतीत कर लेते थे। साथियों, उनका जीवन जो था बहुत ही निराला था, अजब गजब के व्यक्ति थे। वह हमेशा चलते रहते थे और सबसे मिलजुल करके रहते थे, सबसे सबकी बात पूछते थे। जहाँ उनको पता लग जाता था कि आज यहाँ भोज है, यहाँ बरही है, यहाँ तेरही है, यहाँ विवाह है, तो वहाँ राजू पांडे पहुँच जाते थे। राजू पांडे की तुलना लोग बहुत से ऐसे लोगों से करते थे जो ज़्यादा भोजन करते थे। राजू पांडे करंडा क्षेत्र के ऐसे अजब गजब व्यक्ति थे जिनको सुन कर के लोग आज भी याद करते हैं। मैं बताना चाहूँगा साथियों कि राजू पांडे का जन्म कटरिया गांव के ब्राह्मण परिवार में सन 1940 में हुआ था।